नमस्कार, जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Bittu GK study में। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे हम मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा 2022 में जो है काफ़ी कैंडिडेट्स जो हैं गलतियाँ कर रहे हैं। कौन सी गलतियाँ कर रहे हैं फुल डिटेल देने वाले हैं। काफ़ी हेल्पफुल वीडियो और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हमने वीडियो बनाए है ना। काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं हमारे, किस गलती को लेकर कमेंट्स आ रहे हैं सभी बताने वाले हैं ना। तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक देखना गाइस। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और घंटी के बेल आइकन को ऑल पर कर सकते हैं, ताकि जो है मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा से लेकर कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आए तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो जैसा कि आप थंबनेल देखकर आए होंगे वीडियो में, तो यहाँ पर बता देते हैं अभ्यर्थी कर रहे हैं गलतियाँ, है ना। क्या गलतियाँ कर रहे हैं, चलिए आपका कन्फ्यूज़न दूर कर देते हैं ना। हो सके कि जो है आप भी कर रहे होंगे ये गलतियाँ, तो आपको नहीं करना है ना, बता देते हैं, नहीं तो बाद में बहुत ज़्यादा पछताना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या गलतियाँ हैं, तो यहाँ पर गलती बता देते हैं। जैसे कि हमें डेली कमेंट्स आते हैं वीडियोस पर, तो जो है काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट्स के काफ़ी अच्छे नंबर है ना, लगभग यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना, पैंसठ सत्तर के बीच में स्कोर है ना। कुछ लोगों के जो है इकसठ बासठ और तिरसठ का भी स्कोर है ना। तो ये लोग कह रहे हैं कि हम फिजिकल करें या नहीं करें, तो इसमें पूछने वाली बात नहीं है, यही गलती कर रहे हैं ना। मतलब काफ़ी अच्छा स्कोर होने के बाद भी फिजिकल स्टार्ट नहीं किए हैं, तो यही काफ़ी बड़ी गलती है, काफ़ी बड़ी नहीं बहुत बड़ी गलती है। यदि आप फिजिकल में आपका सिलेक्शन हो जाता है, कट ऑफ में नेम आ जाता है और आपसे फिजिकल क्वालिफाई नहीं होगा तो दिक्कत बन जाएगी, क्योंकि फिजिकल जो है क्वालिफाई करने पर हमारे फिफ्टी परसेंट चांसेस हो जाते हैं मतलब सिलेक्शन लेने के, ठीक है। तो यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट जो है गलती कर रहे हैं ना, जैसे कि मैंने बताया पैंसठ सत्तर और कुछ लोगों के इकसठ बासठ ऐसे नंबर भी है, मतलब साठ से ऊपर जो नंबर हैं वो लोग कन्फ्यूज़न में है कि हम फिजिकल करें या नहीं करें। तो यहाँ पर बता देते हैं यही गलतियाँ कर रहे हैं, आपको फिजिकल करना है, ठीक है, नहीं तो बाद में पछताना पड़ेगा। अब हम क्यों कह रहे हैं कि क्यों करना है फिजिकल, नंबर कम है, कट ऑफ में नेम नहीं आएगा, आपके जो है नंबर कम नहीं है ना। अभी तो सिर्फ ये हमारा क्या है स्कोर है, हमारा मेन मेन मार्क्स जो है रिजल्ट आएगा तभी पता चलेगा। एक एग्जांपल देते हैं, थोड़ा ध्यान देना। यदि किसी कैंडिडेट के यहाँ पर जो है एक एग्जांपल लेते हैं, किसी के तिरसठ नंबर है, ठीक है। अब ये तो फिजिकल नहीं कर रहा है, कन्फ्यूज़न वाली स्थिति में है, जो कि बहुत बड़ी गलती कर रहा है। और जैसे कि आपको पता है चार से पाँच प्रश्न हर शिफ्ट में गलत है। यदि नॉर्मलाइजेशन में इसका स्कोर पाँच नंबर बढ़ जाता है तो इसका जो स्कोर हो जाएगा अड़सठ हो जाएगा, ठीक है। तो फिर इसको दिक्कत हो जाएगी क्योंकि अड़सठ में फिजिकल में नेम आ जाएगा इस बंदे का, और ये पहले से जो है फिजिकल की प्रिपरेशन नहीं कर रहा है क्योंकि इसके पहले कम स्कोर थे, नॉर्मलाइजेशन में इसका स्कोर बढ़ गया, अब इसको होगी दिक्कत। जैसे ही रिजल्ट आएगा फिजिकल के लिए समय मिलेगा कम, यहाँ पर मिलेगा पंद्रह से बीस दिनों का समय मिलेगा। इस इस बीच में जो है फिजिकल की प्रिपरेशन करना पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ पर फिर आपको क्या होगी, दिक्कत होगी, और आप जो है अच्छा स्कोर लाकर भी फिजिकल क्वालिफाई नहीं कर पाओगे, तो फिर वहाँ से आपकी कहानी ख़त्म है, फिर अगली वैकेंसी में आपको जो है फिर से पेपर निकालना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है बता देते हैं, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, एसटी को छोड़कर ना, एसटी वाले जो है पचपन नंबर पर फिजिकल कर सकते हैं ना, लेकिन जो है SC, EWS, OBC, general वाले की बात करें तो पैंसठ नंबर से ऊपर है तो आप फिजिकल कर सकते हैं ना। और यहाँ पर E W S, O B C, S C की बात करें, यदि आपके सिक्सटी प्लस भी नंबर हैं, बॉयज़ की बात कर रहे हैं तो आपको फिजिकल करना है ना। चलिए एक जो है कट ऑफ के साथ साथ बता देते हैं आपको कितने नंबर है तो आपको फिजिकल करना है ना। पहले भी बता चुके हैं, एक बार फिर से बता देते हैं। तो चलिए थोड़ा कट ऑफ पे चलते हैं, वहाँ पर आपको बताएंगे, फुल डिटेल समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों हम कट ऑफ पर आ चुके हैं और पहले भी हम बता चुके हैं ना, तो यहाँ पे आपके सारे कन्फ्यूज़न दूर करेंगे। आपको ये गलती नहीं करना है, क्या गलती नहीं करना है अभी बता दिए हम, दोबारा से गलती नहीं करना है। यदि आपका स्कोर इसके अराउंड में है तो आपको फिजिकल करना है। पहले जनरल वालों की बात करेंगे ना, सिर्फ जनरल वाले ध्यान देना। बॉयज़ की बात करेंगे, अड़सठ से बहत्तर के बीच में स्कोर है तो इनको तो जो है हंड्रेड परसेंट फिजिकल करना ही करना है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट करना ही करना है। अब बात करेंगे, इसमें कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पैंसठ नंबर भी हैं, चौंसठ नंबर भी हैं, ठीक है, चौंसठ पैंसठ वाले भी हैं, तो क्या इनको नहीं करना है फिजिकल? तो यही लोग जो है ज़्यादा कन्फ्यूज़न में है, चौंसठ पैंसठ वाले, तो इनको जो है फिजिकल करना है, क्योंकि मैंने बताया चार से पाँच प्रश्न हर शिफ्ट में रॉन्ग है। अगर नंबर बढ़ते हैं आपके चौंसठ से अगर पाँच बढ़ गए तो सिक्सटी नाइन हो जाएंगे, तो आपका स्कोर इस बीच में आ जाएगा, ठीक है, तो आपका फिजिकल में नहीं आ जाएगा तो फिर आपको दिक्कत होगी। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ इससे जो है आपके चार पाँच नंबर भी कम है जनरल बॉयज़ में, तो आपको जो है फिजिकल करना ही करना है हंड्रेड परसेंट, है ना। अब गर्ल्स का भी फंडा सेम रहेगा, पचास पचपन वाली गर्ल्स जो हैं फिजिकल कर सकते हैं, इसमें जो है एक दो नंबर कम ज़्यादा भी तो फिजिकल करना है, ठीक है। अब ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात करेंगे, ठीक है, ई डब्ल्यू एस का भी अपना सेम रहेगा। यदि आपका स्कोर बॉयज़ की बात करेंगे ई डब्ल्यू एस में, ठीक है, तो यहाँ पर जो है पैंसठ से सत्तर के बीच में स्कोर है, बॉयज़ की बात कर रहे हैं पहले, तो यहाँ पर तो इनको तो हंड्रेड परसेंट फिजिकल करना ही करना है, जैसा कि अभी बताया हमने, हंड्रेड परसेंट करना ही करना है पैंसठ के पैंसठ से सत्तर के बीच में जिन लोगों का स्कोर है। अब इसमें बात आती है तिरसठ चौंसठ वालों की, बासठ वालों की क्या होगा, तो इनको फिजिकल नहीं करना है क्या? जी बिल्कुल करना है, क्योंकि यही लोग जो है कन्फ्यूज़न में है, है ना, जिनके मतलब जो कहते हैं बॉर्डर बाउंड्री पे नंबर होते हैं, वही लोग जो है कन्फ्यूज़न में है कि फिजिकल करें या नहीं करें, तो बिल्कुल करना है। यदि आपके चार पाँच नंबर बढ़ जाते हैं, सिक्सटी सेवन हो जाएगा स्कोर, तो आप जो है इस स्कोर के बीच में आ जाएंगे, तो आपको फिजिकल करना है। गर्ल्स का भी सेम रहेगा, पचास से बावन के बीच में स्कोर है तो फिजिकल करना है, पचास से एक दो कम भी है तो फिजिकल करना है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में बढ़ सकते हैं नंबर। सेम यहाँ पर रहेगा ओबीसी वालों के लिए, यदि आपके पैंसठ से जो है सत्तर के बीच में स्कोर है तो आपको हंड्रेड परसेंट फिजिकल करना ही है। और इसमें कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके अधिकतर नंबर इकसठ बासठ तिरसठ के अराउंड में है, तो ये लोग कन्फ्यूज़न में है फिजिकल करें या नहीं करें। मैंने अभी बताया नॉर्मलाइजेशन में बढ़ेंगे, जैसे किसी के बासठ नंबर है, अगर चार या तीन ही नंबर बढ़ गए तो पैंसठ हो जाएगा और इस स्कोर के बीच में आपका स्कोर आ जाएगा तो फिजिकल में हो जाएगा। तो इस कारण से जो आपको फिजिकल करना है, वरना बाद में पछताना पड़ेगा। सेम गर्ल्स का भी यही रहेगा, अंठावन से साठ के बीच में स्कोर है तो फिजिकल करें। इसमें जो है पचपन वाली गर्ल्स भी कर सकते हैं, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का कुछ कहा नहीं जा सकता, नंबर बढ़ सकते हैं। सेम एससी में भी रहेगा इसी प्रकार से, साठ बासठ है तो फिजिकल करें, साठ से नीचे भी है एससी में एक दो मतलब अंठावन तक भी स्कोर है तो फिजिकल करना है। सेम गर्ल्स का रहेगा एससी में, पचास पचपन स्कोर है तो फिजिकल करें, यदि उनचास अड़तालीस भी स्कोर है तो करना है, ठीक है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में बढ़ सकते हैं।
सेम एसटी वालों की बात करेंगे, पचपन से साठ के बीच में स्कोर है तो फिजिकल करें। एसटी बॉयज़ की बात करें, यदि आपका जो है पचास प्लस भी है स्कोर, है ना, एसटी बॉयज़ में पचास प्लस भी है तो आपको फिजिकल करना है, क्योंकि नंबर बढ़ गए तो आपका जो है पचपन से साठ के बीच में स्कोर आ जाएगा। अब सेम गर्ल्स का रहेगा, पैंतालीस पचास के बीच में स्कोर है तो फिजिकल करना ही करना है। तो यह प्रक्रिया मैंने समझाया आपको, आपको यह गलती नहीं दोहराना है वरना बाद में पछताना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी से जुट जाइए तैयारी में, तो बाद में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। फिजिकल में नेम आ गया तो आपके लिए अच्छा होगा, नहीं आया तो क्या है दूसरी वैकेंसी की हमारी प्रिपरेशन हो जाएगी, आप, आपको जो है रनिंग का एक्सपीरियंस हो जाएगा, ठीक है। तो आपको जानकारी पसंद आई होगी तो एक वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब और घंटी के बेल आइकन को ऑल पर कर लेना। So thank you for watching.